सो डियर स्टूडेंट्स, आज हम जानेंगे Number System के बारे में। Number System एक्चुअली है क्या, आप लोग जानते हैं। नंबर लाइक एक नंबर हम यूज करते हैं कि हमारे पास कितने पैसे हैं, हमारे स्कूल में कितने बच्चे हैं, और ऐसे बहुत सारे कामों में हम नंबर का यूज करते हैं, जो कि जीरो से लेकर नाइन तक के उसमें नंबर्स यूज किए जाते हैं, और उससे आगे बढ़ने पे वो डबल या ट्रिपल आपस में मिक्स होकर नए नंबर्स बना लेते हैं। जैसे कि 25 में 2 और 5 मिलके 2925 में 2925, ऐसे ही रिपीट होके, मैंने एक्चुअली देखा जाए तो नंबर नौ, जीरो से लेकर नौ तक यानी 10 टोटल नंबर है। इसको हम डेसिमल नंबर कहते हैं। इसी तरह से और भी नंबर होते हैं, जैसे कि बाइनरी नंबर्स। इसमें दो नंबर होते हैं, ज़ीरो और वन। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, इनको मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। कंप्यूटर इसको समझता है और इसका यूज करता है, बाइनरी डिजिट का ज़ीरो और वन। और ऐसे ही ऑक्टल नंबर्स होते हैं जिसमें आठ नंबर्स होते हैं, जीरो से लेकर सेवन तक। और हेक्साडेसिमल नंबर्स होते हैं जिसमें टोटल सोलह नंबर होते हैं, जीरो से नौ तक तो नंबर होते हैं, दस टोटल नंबर ये हो गए, और ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, इन नंबर्स को A B C D E F के रूप में दर्शाया जाता है। यानी हेक्साडेसिमल नंबर में अगर नाइन और बी लिखा हो तो नाइन का मतलब नाइन हो गया और बी का मतलब ट्वेल्व हो गया। तो हम देख रहे हैं कि इन Number System में जो भी नंबर्स हैं, उन नंबर्स में जितनी संख्या है नंबर्स की, उसको उनका बेस या रेडिक्स कहते हैं। यानी अगर डेसिमल नंबर में हम देख रहे हैं कि जीरो से लेकर नौ तक टोटल दस नंबर हैं, तो डेसिमल नंबर का बेस जो है वो दस होगा, जिसको रेडिक्स भी कहते हैं। बाइनरी नंबर में जीरो और वन दो नंबर हैं तो इसका रेडिक्स टू होगा। ऐसे ही ऑक्टल नंबर में जीरो से लेकर सेवन तक आठ है नंबर्स, तो आठ इसका बेस या रेडिक्स कहलाएगा, और हेक्साडेसिमल का सिक्सटीन। तो यही नंबरों की संख्या ही उनका बेस या रेडिक्स भी कहलाती है, जिनका यूज हम आगे कैलकुलेशन में भी करते हैं। तो ये हमारे चार टाइप्स के Number System हैं जिनका यूज हम या कंप्यूटर्स अपनी इंफॉर्मेशन की शेयरिंग के लिए भी करता है।
तो नेक्स्ट हम देखेंगे कन्वर्जन। इन नंबर्स को आपस में भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले देख रहे हैं हम decimal to binary. अगर डेसिमल से बाइनरी में कन्वर्ट करना हो तो हमें क्या करना होगा, ये है ट्वेंटी फाइव, ये एक डेसिमल नंबर है इसलिए टेन इसका रेडिक्स लिखा हुआ है। इसको हमें कन्वर्ट करना है बाइनरी में जिसका रेडिक्स या बेस टू है। इसको सॉल्व करने का सबसे सही तरीका है कि हम ट्वेंटी फाइव को जिसमें बदलना है उसके बेस से डिवाइड करते जाएंगे। जैसे हम एलसीएम निकालते हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वन बचा, वन को हम यहाँ अलग से लिख देंगे। फिर से हम टू से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, कुछ नहीं बचा तो ज़ीरो लिखेंगे। इसी तरह नेक्स्ट हम करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, जीरो बचा, पूरा पूरा कट गया है। इस तरह हम टू से करेंगे, टू वन जा टू, लेकिन वन बच गया, इसलिए हम इसको यहाँ पे वन रख देंगे। अब यहाँ से हम इस वन के पास से स्टार्ट करेंगे, रिवर्स यहाँ तक लिखते हुए चले जाएंगे, यानी वन वन ज़ीरो ज़ीरो वन, यानी वन वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ये हमारा बाइनरी, यानी ट्वेंटी फाइव का जो डेसिमल नंबर का जो बाइनरी हमने निकाला वो आ गया ये। इसको हम वापस से चेक करना चाहते हैं अगर, तो हम सिंपली फिर से इसी वन वन को हम ऐसे लिख सकते हैं, one one zero zero one, ये हम कर सकते हैं। यहाँ से हम आंसर की चेकिंग कर रहे हैं या बाइनरी से डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो one one zero zero one हमने लिख दिया। अब हर एक में इसी बाइनरी से मल्टीप्लाई कर देंगे, two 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 two. अब जैसे हमने लिखा है वैसे ही यहाँ नीचे से इसकी पावर लिखते जाएंगे, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। यानी हमने क्या किया, इस बाइनरी को सीधा लिखा और टू से मल्टीप्लाई करके नीचे से जीरो से हमेशा स्टार्ट करेंगे जहाँ तक जाए, ज़ीरो वन टू थ्री फोर ऐसे करके हम सॉल्व करेंगे। तो टू का फोर बार, टू टू जा फोर, टू जा सिक्स, टू जा एट, टू का थ्री बार, टू टू जा फोर, टू जा एट, यहाँ प्रॉब्लम हो गई, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ टू टू जा फोर, टू जा एट हो जाएगा, यहाँ टू टू जा फोर हो जाएगा, लेकिन जीरो से मल्टीप्लाई है तो जीरो हो जाएगा, यहाँ टू वन जा टू हो जाएगा, लेकिन जीरो से मल्टीप्लाई है तो जीरो हो जाएगा, यहाँ two to the power zero का मतलब वन, किसी की पावर जीरो का मतलब वन, तो वन वन जा वन। इस टोटल को हम जोड़ेंगे जोड़ेंगे तो sixteen plus eight twenty four और वन ट्वेंटी फाइव, ये हमारा आ गया डेसिमल नंबर।
ये गड़बड़ हो गया, ये हमारा आ गया ट्वेंटी फाइव डेसिमल नंबर। हम देखते हैं कि जो हमारा पहले डेसिमल था उतना हमारा आया है क्या, इसका मतलब हमारा ये कैलकुलेशन टोटली सही है। डेसिमल से बाइनरी में हमने टू से डिवाइड करके इसको रिवर्स यहाँ रख दिया और वापस रिवर्स करने के लिए हमने इसमें टू से मल्टीप्लाई करके जीरो से लेकर उसकी पावर रख दी और आंसर निकाल के जोड़ा तो हमारा वही आ गया। इसका मतलब हमारा कैलकुलेशन बिल्कुल सही है।
So thanks for watching, have a nice time.